पिछले अफ़ते हमारे यहां से दो जानवर रिकवर होके रिलीज हुए, दो नए रेस्क्यूज आएं और एक काफी गुड नीउस है पर पहले मैं आपको अपडेट्स दे दूँँ डेजी को हैंडल करने में हमें बहुत ज्यादा परेशान ही हो रही है, वो अपना यी कॉलर बारिवाई तोड़ देती है उसका जो एम्पूटेशन सरजरी हुई थी उसने अपने वहले स्यूचर्स भी खोल दिये, वहाँ पे उसकी स्किन भी कमजोर है तो दुबारा स्यूच करने के लिए चाहिए, पर देखते हैं इसका आगे होगा क्या, चितकवरा की स्पे सरजरी सक्सेस्फुली हो गई है, और हील होने के बाद अब वो अगले हफते रिलीज हो जाएगी, तो अगर आप उसको अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो यह आपका आखरी चांस है, वैस उसने अचानक रेबीज के सिम्टम्स दिखाने शुरूर कर दिया, उसको कुछ टाइम अब्सर्व करने के बाद हमें यूथनाइस करना पड़ा, क्योंकि रेबीज का कोई इलाज नहीं है, इसलिए हम स्ट्रेस करते हैं कि अगर आपने कोई भी पैट लिया है, तो उसको आ अंदाज कर देते हैं, और जब तक गाओ बड़ा होता है, तब तक जो इंफेक्शन है, वो सिस्टेमिक हो चुका होता है, यानि कि इंफेक्शन ब्लड श्रीम में चला गया होता है, और सेपसिस की वज़ा से इन जानरों को बचाना नामुम्किन हो जाता है, बेसाहरा आए बेल नजर नहीं आएगा, तो चर्चा इसी विशे पर रही कि गौसदनों का संचालन ठीक तरीके से कैसे किया जाए, और नए गौवन का निर्मान किया जाए, पर मुझे लगता है, यह लगभग ऐसा है कि एक कमरा जिसमें नलका खुला, उसमें हम पोचा लगाते रह है, यह हम जानवरों की तकलीफ के बारे में सोचते हैं, क्योंकि अगर बात हमारी तकलीफ की है, तो तो दूद आप भैस से ले लीजिए, भैस सीधा देरियों से बूचट खाने जाती है, ना हमें वो नजर आती है, कहते हैं ना, आउट अफ साइट, आउट अफ माइंड, पर हाँ, अगर हमें परवाज जानवरों की है, तो सरकार ने सोवे मिल्क का अभियान छेडा था, और वो ही अभियान दुबारा छेड़ना चाहिए, खेर वापिस अपडेट्स पे आते हैं, तो शुकरवार को संजु बावा ने मूँ फुला लिया, नहीं वो हमसे नराज पर उसके मूँ पे या तो कोई काटा चुबाया है, या उसको कोई कीडा काट गया है, और इंफेक्शन की वजाए से उसको स्वेलिंग आ गई है, तो हमने उसको एंटिबाटिक्स पे रखा है, रोहिज जो हमारे साथ सितंबर से था, क्योंकि उसके कंदे पे चोट लगी ह हुई थी, अब वो ठीक होगे वापिस चड़ी में रिलीस हो गया है, सिंगल सिंग जो हमारे साथ अक्टूबर से था, क्योंकि उसका एक सींग टूटा हुआ था, अब सींग तो उसका नया नहीं उगना था, पर वो पूरी तरह हील हो गया है, और हमने उसको शापूर में कर दिया है, रैत में एक और गाय है, जिसके कंदे पे चोड लगी हुई थी, क्योंकि हमार बस जगा नहीं थी तो हम इसका ट्रीट ऑन स्ट्रीट कर रहे थी, पर वो में कभी मिलती थी और कभी नहीं, शनीवार को अशोक कुमार जी ने उसके बारे में हमें दुबारा कॉल क्योंकि हमने दो बैल रिलीज के थे, हमार बस जगा बन गई थी और हम उसको यहीं पर इलाज के लिए ले आए हैं, उसका नाम हमने कर्मा रखा है, फिर शापूर की जयोती जी को रानी दाल में एक पपी मिला, वो उसको अपने साथ यहां ले आई, इस पपी को करने के बाद पालंपूर भेजा, वहां पता लगा कि इसको हरनिया है, और वहां पे इसकी सर्जरी हो गई है, हमने इसका नाम छूइमुई रखा है, धड़म जो हमारा बगल वाला गाउं है, वहां से रौकी नाम का एक कुता घर से भाग गया, अब जब तक वो मिला तो द और तर्बूस तीनों के लिए घर मिल गए है, जैसे जैसे अपने घर जाएंगे, हम ये वीडियो तेली ग्राम एप पे शेर करते रहेंगे, आप टेली ग्राम एप पे पीपल फार्म की सेर्च करेंगे, तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा, थैंक यू,